तोपी वाला और बंदर एक दिन एक तोपियों का विपारी तोपियां बेचने दूर के शेर जा रहा था चलते चलते उसे दुपैर हो जाती है गर्मी के कारण उन्दो ठक चुका होता है और कहने लगता है अरे बाप रे आथ तो बहुत गर्मी पढ़ रही है क्यों न थोड़ी देर आराम कर लूँ रास्ते में उसे एक बड़ा सा पेड दिखाई देता है वो अपनी टोकरी वहां रखता है और खाने कर डबा निकाल कर खाने बैठ जाता है थोड़ी देर बाद उसे हलकी हलकी सी छंडी हवा लगने लगती है और नीद आना शुरू हो जाती है वो अराम से पेड पर टेक लगा कर सो जाता है वो मज़े से सो रहा होता है वो इस बास से अंजान होता है कि पेड पर बंदर भी रहते हैं इतने में बंदरों की नजर तोकरी पर पढ़ती है वो रंग बरंगी टोपियों को देखकर खिलने का सोचते है एक-एक करके सब बंदर नीचे आ जाते है और टोपियों उठाकर पेड पर जाकर बैट जाते है कुछ देर बाद जब टोपी वाले की तकावट दूर होती है तो वो उठकर बैठ जाता है और कहता है इस पेड़ की चाओं में सोकर तो मज़ा आ गया, सारी थकावट उतर गई, इतने में उसकी नजर तोपियों की टोकरी बड़ पड़ती है, उसके होश उड़ जाते हैं, क्यूंकि उसकी टोकरी में कोई भी टोपी नहीं होती, वो एक दम से खाली होती है, उसे पेड़ के पीछे, मगर उसे कहीं टोपियों नजर नहीं आती, आखिर कर वो ठक हाड़ कर पेड़ के सामने बैठ जाता है, अचानक उसकी नजर पेड़ पड़ती है, क्या देखता है, सारी टोपियों बंदरों के पास हैं, वो कहने लगता है, अरे बाप रे, सारी टोपिय नहीं होता उल्टा बंदर उसकी नकल करने लग जाते हैं ये देखकर उसे उपाय सुचता है वो अपने दोनों हाथ उठाकर हिलाने लग जाता है तो बंदर भी वैसा करने लग जाते हैं उसके बाद वो जोर जोर से कुड़ने लग जाता है तो बंदर भी उसे देखकर वैसा करने लग जाते हैं फिर उसके बाद टोपी वाला अपने सर से टोपी उतार कर जमीन पर फैंक देता है फिर क्या होता है बंदर भी ऐसे करने लग जाते हैं वो भी अपने सर से टोपी उतार कर जमीन पर फैंक देते हैं तो टोपी वाला सारी टोपियां जमीन से उठा कर टोकर मिल जाता है